नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हाजिर हम आप साथ एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक को लेकर, यानी फ्रेंड्स आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं, जैसा कि ये सीरीज चल रही है धरती पुत्र किसान, यानी इस सीरीज में हम आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं जीरो लेवल से हीरो लेवल तक। यानी आपको अगर कुछ भी पता नहीं है खेतों से संबंधित क्षेत्रफल कैसे निकालें, उनको नापें कैसे, तो इस सीरीज में हम आपको पूरे डिटेल से बता रहे हैं। इसके पीछे जो हमने वीडियो अपलोड किया उसको आप जाके देख लीजिएगा, जिसमें हमने आपको खेतों को नापना बताया है, यानी एक मीटर में कितना इंच होता है, वहीं एक फुट में आपकी बात करें कितना इंच होता है, एक गज में कितना फुट होता है, ये सारा डाटा कैसे नापें, यानी bigha बिस्वा धूर क्या होता है, कच्चा bigha पक्का bigha क्या होता है, ये सारी जानकारी इस सीरीज में हम आपको बता चुके हैं। अब हम आपको विभिन्न प्रकार के जो खेत होते हैं, जैसा कि आप जानते हैं त्रिभुजाकार, वर्गाकार, समलंब चतुर्भुज के आकार का, तो इन सब का क्षेत्रफल भी बता रहे हैं। तो हमने अभी तीन त्रिभुजों को, जैसा कि आप जानते हैं विषम त्रिभुज होता है विषम बाहु, एक होता है समबाहु, एक होता है आपका समद्विबाहु। तो इन सब खेतों का अगर ऐसी लंबाई है खेतों की, तो इस प्रकार का इनका क्षेत्रफल कैसे निकालें, इसके पहले हमने आपको बता दिया है, तो जाके PLAYLIST में जरूर देखिएगा। इस वीडियो में बात कर रहे हैं कि अगर त्रिभुजाकार खेत है तो इसको दो बराबर आपको भागों में बांटना है, जैसा कि आपको स्क्रीन में भी दिख रहा होगा। बराबर बराबर हिस्सा इन लोगों को कैसे मिले, इस वीडियो में पूरी जानकारी दूंगा, क्योंकि बंटवारा संबंधित बहुत सारे विवाद घर में होते रहते हैं। अगर ये जानकारी आपको होगी तो निश्चित रूप से आपको कोई बेवकूफ़ नहीं बना पाएगा, आपका हिस्सा कोई मार नहीं पाएगा। इसी के मद्देनजर आपको ये वीडियो भी प्रोवाइड कर रहा हूँ, तो ये वीडियो आपको पूरा एंड तक देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा, ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचे। तो बहुत सारे हमने वीडियो बना रखे हैं, आपको PLAYLIST में जाकर चेक करना चाहिए, ठीक है। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं, देखते हैं क्या इंपॉर्टेंट है। जैसा कि इस वीडियो की बात करें, इसके पहले दो वीडियो अपलोड किया जिसमें हमने आपको बताया कि विषमबाहु त्रिभुज है, अगर खेत है उसका तो कैसे निकालेंगे, समद्विबाहु के बारे में हमने आप बता दिया है, यूँ ही समबाहु है तो भी कैसे निकालेंगे, क्षेत्रफल bigha बिस्वा hectare में कैसे बदलें, पूरे डिटेल के साथ बताया हूँ, जाके वीडियो आपको देख लीजिएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम बात करेंगे, जैसा कि आपको ये आकार दिख रहा है त्रिभुज का, ठीक है। अब इस त्रिभुज की बात करें तो ये सिंपली एक त्रिभुज है जिसको बोला जाता है समकोण त्रिभुज, ठीक है। अब इस समकोण त्रिभुज की अगर बात करें तो समकोण त्रिभुज में खासियत बात क्या होती है, इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि यहाँ पे जो बी पॉइंट है इस पे क्या होता है, यहाँ पे इस कोने पर 90 का एंगल बनता है, यानी 90 का कोण बनाया जाता है। जैसे आपने देखा होगा गुनिया देखा होगा, ठीक है, कौन गुनिया, जो बढ़ई के पास होती है, आपको देखा होगा इस प्रकार की गुनिया ऐसे रहती है, ठीक है। यहाँ पे कितना होता है उसमें 90 का एंगल बना रहता है। तो ये बात आपको समझ में आई होगी। तो ये है आपका समकोण त्रिभुज। समकोण त्रिभुज की अगर खासियत बात करें तो इन त्रिभुज को अगर आपको बांटना है, ठीक है, इसको अगर बांटना है आपको दो बराबर भागों में, तो कैसे बांटेंगे। सबसे पहले अगर देखें तो इसकी अगर ये रोड के किनारे है, जैसे ये भाग आपका रोड के किनारे है, ये यानी ये सामने इस खेत के सामने आपका रोड है। अब आप चाहते हैं कि इसका हम बंटवारा करें, भाइयों में बराबर बराबर हिस्सा लें, इस तरह से आप बांट सकते हैं, या तो आपका रोड अगर इस तरफ है, इधर है, इन दोनों तरफ है, अगर इधर है तो आपका बांटना होगा खेत को तो इस प्रकार से बांटेंगे ताकि ये वाला भाग और ये वाला भाग रोड पे रहें, ठीक है। उसी प्रकार अगर इधर रोड है तो इसको ऐसे बांटना होगा कि ये वाला भाग इधर दोनों तरफ आपका रोड पे रहे। तो देखेंगे इसमें एक तरफ त्रिभुज बन रहा है, एक तरफ चतुर्भुज बन रहा है, तो इसमें क्षेत्रफल भी बराबर आए, यानी दो भाई हैं तो उनमें हिस्सा भी उनको बराबर बराबर चाहिए। तो जब बराबर चाहिए तो किस प्रकार से बराबर रहेगा इस वीडियो में हम पूरी आपको जानकारी देंगे। फ्रेंड्स, आपसे एक ही रिक्वेस्ट करता हूँ, हर एक वीडियो में आप वीडियो को लाइक नहीं करते हैं, सिर्फ देखते हैं। मैं वीडियो बनाना बंद कर दूँ या आप अगर कहें तो मैं बंद कर दूंगा, क्योंकि आपको पसंद ही नहीं आ रहे हैं वीडियो, तो मतलब क्या है मेरे मेहनत से। अगर नहीं पसंद आ रहे तो आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, मैं बंद कर दूंगा, ठीक है। लेकिन आप अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करिए, क्योंकि मेरी मेहनत अगर थोड़ी सी आपको पसंद आती है तो उसको लाइक ज़रूर करें। तो फ्रेंड्स, अगर इस खेत का अगर बात करें, इधर रोड है, ठीक है, अगर इधर साइड रोड है तो इसको किस प्रकार से बांटें। तो देखिए, अगर इस साइड रोड में है तो क्या करना है आपको, यहाँ से ए से पॉइंट और सी के पॉइंट का बीच को आपको लंबाई नाप लेनी है और लंबाई नापने के बाद आधा कर देना है। क्या कर देना है, आधा कर देंगे। जब आधा जिस पॉइंट पे आपका आधा है उसी पॉइंट से इस बी वाले से यहाँ पर सीधी एक मेड़ बना देंगे, तो ये वाला भाग और ये वाला भाग आपस में बराबर हो जाएगा। कुछ करना ही नहीं है आपको, सिर्फ ये ए और सी के बीच की लंबाई आप डोरी से नाप लीजिए, मी-, मीटर में या फुट में, गज में, जिसमें नापना हो आप नाप सकते हैं। नापने के बाद इस बी पॉइंट से इस पे जो यहाँ पे मध्य बिंदु आएगा, जो इन लंबाई का आधा आधा भाग ये बराबर बराबर, तो यहाँ पे आपको क्या कर देना है, यहाँ पे डोरी ये मेड़ बांध देंगे तो ये बराबर दोनों हो जाएगा। अदरवाइज अगर आपको इस तरफ रोड है, इस तरफ रोड है, इसको बांटना है तो यहाँ हम आपको वीडियो में बताएंगे कैसे बांटेंगे, ठीक है। इधर भी अगर बांटना हो तो जैसे इस वीडियो में नाप रहे हैं, अगर इधर रोड है तो इधर भी वही प्रोसेस लागू होगा जो कि हम इस वीडियो में आपको बता रहे हैं। तो आप वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, दोस्तों तक शेयर करिएगा। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले अगर हम बात करें तो ठीक है, अगर इसकी बात करें तो मान लीजिए हमने इस पूरे खेत की लंबाई को देखिए, यहाँ से हमने क्या किया है, पूरे खेत की लंबाई को हमने मापा, तो यहाँ से यहाँ तक की लंबाई देखिए, यहाँ से इस पॉइंट से यानी बी से सी की पॉइंट की अगर हम बात करें तो हमने मीटर में माप लिया, आपने जिसमें भी आपको नापना हो, फुट में नापना हो, गज में नाप लीजिए, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो अगर इधर आपने नापा तो मान लीजिए कि इधर हमने टोटल पंचानवे मीटर आपका पूरा खेत ये आ गया। कितना आ गया, पंचानवे मीटर। अब इसको हम, आ, कैसे बांटेंगे ये आपको यहाँ पे बताने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले अगर बांटना है तो ये वाला भाग अगर देखें, ये वाला भाग, तो यहाँ पे हम ऐसे खींच सकते हैं एक लंबाई, ठीक है। अब ये लंबाई एक्यूरेट नहीं है, ठीक है, अभी हमने इसको माप निकाला नहीं, सिर्फ हमने यहाँ पे माना है, ठीक है। इसको मान लीजिए हमने मान लिया क्यू मान लिया, इसको मान लीजिए हमने पी मान लिया, ठीक। अब अगर ये बात आपको अगर मान लीजिए, मान लीजिए यहाँ से ऐसे डोरी लगा दिया हमने, ठीक है, कुछ नहीं करना है, तो आपको करना क्या है, ये जो कि अगर देखें तो ये वाली भुजा की अगर हम वैल्यू निकाल लें तो आसानी से पूरा हम बांट पाएंगे बराबर बराबर, ठीक है। तो ये निकलेगा आपका कैसे, देख लीजिए, ये फार्मूला हम आपको बता दे रहे हैं। बी पी बराबर आपका हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका बी सी, बी सी बटे दो कर दीजिएगा और गुणा में आपको एक दशमलव ये हो जाएगा चार एक चार से आपको गुणा कर देना है, ठीक। यानी ये वाले बी से पी तक की दूरी जो है ये आपको निकल के आएगी ये फार्मूला से, किस तरह से, बी सी बटे, यानी टोटल लंबाई जितना है कितना है, पंचानवे है, ठीक है, पंचानवे है। अब बटे आपको दो करना है और भाग करने के बाद जो भी वैल्यू आएगी उसमें आपको एक दशमलव चार एक चार से गुणा कर देना है। तो ये वाली वैल्यू आपको निकल के आएगी, यानी यानी बी से पी के बीच की निकल के आएगी। टोटल पंचानवे है, टोटल पंचानवे है। जब ये आपको निकल गया है तो सिंपली आपको क्या करना है, पंचानवे में से पंचानवे में से ये जो वैल्यू आएगी इसकी क्या करना है, इसको घटा देंगे, जो भी आएगा घटा देंगे। हम आगे बता रहे हैं आपको कैसे करना है। तो ये वैल्यू यहाँ से यहाँ तक निकल के आ जाएगी। तो यहाँ से यहाँ तक अगर लंबाई आपको पता चल गई, यहाँ से यहाँ तक पता चल गई, तो यहाँ से आप मेड़ बांध दीजिए, दोनों भाइयों का बराबर बराबर भाग हो जाएगा। लेकिन ये बात शायद आपको समझ में नहीं आया हो तो इसलिए हम आगे चलते हैं, इसमें आपको प्रोसेस से बताने वाले हैं। तो देखिए ये खेत है, ठीक है, अब हमने इसको बांटना है। इसको बांटने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा आपने अगर हाई स्कूल तक पढ़ा होगा और नहीं भी पढ़ा तो कोई दिक्कत नहीं, हम आपको ऐसा बताएंगे, आपको समझ में आएगा। अगर आपने पढ़ा है तो एक थ्योरम आती है जिसमें ये जिसके माध्यम से आप इसका क्षेत्रफल सॉरी इसको बांट सकते हैं बराबर। देखिए ये क्या होता है कि पूरा त्रिभुज, देखिए ए बी सी, ये पूरा त्रिभुज बन रहा है, यानी त्रिभुज बड़े वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल और ये छोटा त्रिभुज देखिए क्यू है, पी है, सी है, ठीक है। यानी बड़े वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल छोटे वाले त्रिभुज के क्षेत्रफल का अनुपात जो बराबर होता है इन बड़े वाले त्रिभुज का संगत भुजा, मान लीजिए संगत भुजा कौन सी है, बी सी है, तो इसके संगत भुजा पी सी हो जाएगा, ठीक है। यानी अगर आप ये बड़ी वाली भुजा ले रहे हैं तो इसके साथ साथ ये वाली भुजा लेंगे। अगर मान लीजिए ये वाली भुजा ले रहे हैं जब आप, तो ये वाली लेंगे, इसमें संगत भुजा होता है। अगर मान लीजिए ऐसे बांटना होता आपको ऐसे, तो कैसे करते, तो ये अगर भुजा जो भी लेते, ये वाली वैल्यू, ये वाली और ये वाली, ठीक है, ये संगत भुजा हो जाती है। तो यहाँ पे आपको ध्यान देना है, सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, जब इस तरह से बांटना है ये बराबर ये बराबर। अब मान लीजिए टोटल खेत का क्षेत्रफल कितना है आपका, दो bigha है, कितना है, दो bigha. अब ये बराबर होना चाहिए दो bigha, यानी बड़ा वाला त्रिभुज जो है, यानी ये त्रिभुजाकार बड़ा वाला खेत जो है, अगर इसकी बात करें तो ये दो bigha टोटल खेत है। अब दो bigha है तो दो भाई हैं तो एक एक bigha मिलेगा, यानी इस वाले छोटे भाई को एक bigha, इसके बड़े भाई को भी एक bigha, दोनों को एक एक bigha मिलेगा, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि त्रिभुज का क्षेत्रफल, बड़े वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल छोटे वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल, यानी बड़े वाले त्रिभुज की बात करें तो एक और दो मिलकर दो अनुपात हो जाएगा, दो bigha हो जाएगा, ठीक है। और एक छोटे वाले की बात करें तो एक bigha, अब bigha से bigha कट जाएगा यानी दो बटे एक आ जाएगा। इसकी संगत भुजा कितनी है, बीसी, तो बीसी का भुजा यानी ये वाली भुजा का क्या करेंगे, स्क्वायर करेंगे, लंबी वाली भुजा का। अब बटे छोटी वाली भुजा कितना है, पीसी, तो पीसी का स्क्वायर करेंगे, ठीक है। तो यहाँ देखें तो इन दोनों का क्या हो जाएगा, तिर्यक गुणा हो जाएगा, तिर्यक। अगर पीसी को इधर करेंगे दो से गुणा तो दो आ जाएगा नीचे और पीसी चला जाएगा उधर, बीसी में एक का गुणा करेंगे तो बीसी हो जाएगा, ठीक है। अब ये बात समझ में आ गई। अब देखिए इसका वर्गमूल लेंगे। वर्गमूल का मतलब आप समझ रहे होंगे कि अगर वर्गमूल का मतलब ये होता है कि मान लीजिए कि अगर चार है, ठीक है, अंडर रूट के अंदर चार है तो इसका वर्गमूल कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। अब इसमें देखिए, इसमें पीसी है, इसमें बीसी का स्क्वायर है। अब बीसी का स्क्वायर है, पीसी का स्क्वायर है, यानी दो दो पीसी है और दो बीसी हैं, तो दो दो हैं, यानी यहाँ देखिए चार की बात करें तो ये देखिए यहाँ पे दो गुणित दो, ठीक है। अगर आप कम पढ़े लिखे हैं तो भी आपको समझ में आ जाएगा। देखिए अगर वर्गमूल का बात होता है कि जोड़ा बनाना होता है, दो में से एक लीजिए, ठीक है, यहाँ दो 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 हैं तो इसमें से एक ले लेंगे। इसी प्रकार बीसी का गुणा है, दो बार बीसी है तो एक बीसी ले, पीसी ले लेंगे, यहाँ बीसी दो बार है तो एक बीसी ले लेंगे। तो यहाँ वर्गमूल लेने के बाद ये वैल्यू आ जाती है पीसी बराबर बीसी बटे अंडर रूट टू। अब देखिए अंडर रूट टू की बात अगर आप कर रहे होंगे कहाँ से आते हैं, यहाँ देखिए अंडर रूट टू इसलिए हो गया क्योंकि यहाँ पे अंडर रूट केवल दो है, अगर एक और दो होता तो यहाँ पे केवल दो बचता, तो केवल दो है तो इसलिए ऊपर अंडर रूट लग जाएगा इस तरह का, ठीक है। ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अब देखिए टोटल हमने देखा कि पीसी की वैल्यू यानी पीसी ये वाली वैल्यू, यहाँ से पीसी की वैल्यू बराबर हो जाएगा बीसी यानी बीसी की वैल्यू बड़ी वाली भुजा, अब बटे कितना हो जाएगा अंडर रूट टू हो जाएगा। अब देखिए अंडर रूट टू की वैल्यू जो होती है एक दशमलव चार एक चार होती है, ठीक है, इसको आप याद कर लें, इसको आपको डायरेक्ट रख देना है। अब देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें कि अगर किसी संख्या में आप मान लीजिए दो से गुणा कर दे रहे हैं और दो से भाग कर दें तो अंतर कुछ नहीं आएगा, कुछ नहीं अंतर आएगा ना। तो इसी प्रकार इसी प्रकार हमने क्या किया, बीसी जो देखिए बीसी बटे अंडर रूट टू है तो अंडर रूट टू से ऊपर गुणा कर दिया और उसी से हमने अंडर रूट से भाग कर दिया, तो दोनों का मान कट जाएगा, कोई अंतर नहीं आएगा, ठीक है। अब देखा जाए तो नीचे under root two under root two का गुणा जब होता है तो इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, अंडर रूट चार हो जाएगा। देखिए अंडर रूट चार हो जाएगा। अब अंडर रूट चार को हमने क्या बताया कि अंडर रूट चार में दो गुणित दो बन रहा है तो एक निकाल लेंगे, अंडर रूट हट जाएगा, तो वही दो नीचे आ गया है। इस अंडर रूट की जगह हमने एक दशमलव चार एक रख दिया है, ठीक है। सिंपली आपने बीसी की लंबाई कितनी पता है आपको, पंचानवे पता है। बीसी की लंबाई देखिए यहाँ से हमने माना, जो यहाँ से हमने पंचानवे माना था, आप कुछ भी मान सकते हैं अपने अनुसार, ठीक, जो भी हो आपका। पंचानवे बटे दो गुणित एक दशमलव एक चार, कुछ नहीं करना है, बहुत सिंपल है। सिर्फ आपको क्या करना है, दो से पंचानवे भाग करेंगे तो ये आपका सैंतालीस दशमलव पाँच आएगा, एक दशमलव चार एक से गुणा करेंगे तो टोटल पीसी की लंबाई आ जाएगी आपका सड़सठ दशमलव एक छः पाँच मीटर। टोटल हमने मीटर में लिया है तो मीटर में रखेंगे। अब देखा जाए तो टोटल बीसी की लंबाई कितनी है, पंचानवे है। टोटल लंबाई खेत जो यहाँ से यहाँ तक कितना है आपका, पंचानवे है, ठीक है। ये आपका पता चल चुका है, ये पीसी, पीसी पता चल चुका है। देखिए पीसी यहाँ पे आपको पता चल चुका है, तो यानी पंचानवे में से सड़सठ दशमलव इतना घटाएंगे तो ये बत्तीस दशमलव आठ दो पाँच ये बच जाएगा। अब देखिए यहाँ पे दशमलव के बाद वैल्यू है, इसको आप सेंटीमीटर में भी माप सकते हैं। अगर आपको नहीं पता है तो हम बता देंगे आपको, कमेंट बॉक्स में पूछिएगा, हम उसके लिए भी आपको एक्यूरेट डाटा बता देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपका बत्तीस दशमलव आठ इसको कह सकते हैं। तो यहाँ पे ये वैल्यू आप निकल के आएगी आपकी पी बी पी की, ठीक है। अब आपको P C B C P B की वैल्यू पता चल चुकी है, तो यानी बड़े भाई का जो क्षेत्रफल एक के बराबर है। देखिए अब ये बड़ा वाला क्षेत्रफल अगर देखें तो इसका ज़्यादा मान क्यों आ रहा है, क्योंकि ये चतुर्भुज है। चतुर्भुज है तो जो अगर देखें तो ये त्रिभुज है, ये कोना है। अब यहाँ से यहाँ तक देखिए इसका भाग ज़्यादा हो रहा है, ये वाला यहाँ, तो इसलिए इसका क्या है, ये लंबाई कम आएगी ताकि क्षेत्रफल बराबर रहे, ठीक है। तो यानी ये आपको समझ में आ गया होगा किस प्रकार से आप बांटें। तो देखिए ये लंबाई आपकी कितनी निकल के आई, यहाँ से आपको ये टोटल पंचानवे है यहाँ से यहाँ तक, तो यहाँ आपको फीता रखना है और सड़सठ दशमलव एक छः पाँच यानी सड़सठ दशमलव सोलह यहाँ तक आप नाप लीजिए मीटर तक। तो यहाँ से सीधा जैसे ये वाली भुजा बराबर है ना, तो इसके समांतर ये सीधा एक मेड़ खींच दीजिए, डोरी लगा के आप यहाँ पे एक मेड़ बना लीजिए। ये आपका एक भाई का हो गया, जो कि अगर एक bigha है तो ये आपकी लंबाई हो जाएगी, दो bigha चार bigha जो भी हो उससे कोई मतलब नहीं है, वो तो अनुपात में कट जाता है, ठीक है। और यहाँ आपकी कितनी आ गई, जो दूसरे भाई हैं वो हो जाएगा आपका बत्तीस दशमलव आठ। तो दोनों का क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा। इसका मान क्यों आ रहा है कम, ये समझ के होंगे, क्योंकि ये एरिया ज़्यादा है। सॉरी, यहाँ पे क्या है कि ये इसका एरिया तो बराबर आएगा लेकिन ये भाग ज़्यादा है, इसलिए इसका मान कम आएगा। एरिया में बराबर आएगा लेकिन लंबाई कम आएगी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे देखिए पतला है ना, इधर पतला हो जा रहा है, तो इसलिए इसका मान आपको देखने में लग रहा होगा, लेकिन ये आप समझ रहे हैं खेत क्षेत्रफल बराबर आएगा। क्या क्या मैंने बताया आपको, कुछ नहीं करना है। मान लीजिए कि एक त्रिभुज है, ठीक है, अब इसको हम समझा देते हैं आपको। देखिए ये आपका क्या है, एक खेत है, इस प्रकार का खेत है, ठीक है, ये है आपका खेत। टोटल आपको कुछ करना नहीं है। ये है आपकी मान लीजिए एक लंबाई यहाँ वाली, अगर आप इधर से नाप रहे हैं तो ये लंबाई आपको पता कर लेनी है, ठीक है। इधर से नापेंगे तो भी वही प्रोसेस करना है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये लंबाई आपको पता कर लेनी है, जो जो भी हो आपका मान लीजिए सौ है, सौ मीटर है, तो इसको क्या करना है, ये वाली भुजा यहाँ तक आपको पता करना है। तो ये यहाँ से यहाँ तक की लंबाई जो आएगी वो आपकी कितनी आ जाएगी, ये हो जाएगी सौ बटे दो करना है और गुणा करना है एक दशमलव चार एक चार से। तो ये वैल्यू यहाँ से यहाँ तक गुणा जब भाग कर लेंगे यानी ये आ जाएगा पचास गुणित एक दशमलव चार एक चार। अब इसका गुणा कर लीजिए, ये वैल्यू आपको यहाँ से पता चल जाएगी। और टोटल सौ है, इतना गुणा करने के बाद जो आएगा घटा दीजिए, ये आपका निकल के आ जाएगा, यानी ये भाग दो बराबर भागों में बढ़ गया है। तो इसी प्रकार हम आपको अगर बांटना है तीन बराबर चार बराबर में तो भी वीडियो प्रोवाइड कर देंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, दोस्तों तक शेयर करिएगा। वीडियो यहीं समाप्त करते हैं, नमस्कार।